नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल daily news alert में आपका। दोस्तों, daily news alert लेकर आया आपके लिए तीन बड़ी खबरें। मध्य प्रदेश से कमलनाथ सरकार की तीन बड़ी खबरें, अहम खबरें जानिए दोस्तों। कमलनाथ सरकार की बैठक संपन्न हुई जिसमें बेहतरीन निर्णय लिया गया, तो जानिए पूरी खबर विस्तार से। साथ ही बाढ़ पीड़ितों इलाकों में दौरा करेंगे मुख्यमंत्री कमलनाथ तेईस सितंबर से, तो जानिए पूरी खबर विस्तार से। खबर अंत तक जरूर देखिए दोस्तों। एक बार आपको बता दें, अगर आप यहाँ पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए बेहतरीन खबरों के लिए। साथ ही बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि यहाँ मिलेंगे आपको बेहतरीन खबरें। तो दोस्तों, आज की बड़ी खबरें स्टार्ट करते हैं। मध्य प्रदेश में बाढ़ ने भारी तबाही मचाई है। बारिश से हुए नुकसान का आकलन करने आज केंद्रीय दल राजधानी भोपाल पहुँचा है। केंद्रीय दल के सर्वे को लेकर कमलनाथ सरकार में सामान्य प्रशासन मंत्री गोविंद सिंह ने सवाल खड़े किए। उनका कहना है कि सर्वे बाद में होना चाहिए था, पहले बाढ़ पीड़ितों को राहत राशि पहुंचाई जानी थी। यही नहीं, उन्होंने प्रधानमंत्री narendramodi पर मध्य प्रदेश के साथ पक्षपात करने का भी आरोप लगाया है। केंद्र सरकार के रवैये पर उठाए सवाल। सामान्य प्रशासन मंत्री गोविंद सिंह का कहना है कि प्रदेश में बाढ़ और भारी बारिश से प्रदेश के कुछ जिलों में भारी नुकसान हुआ है। करीब दस बारह हजार करोड़ रुपए का नुकसान हुआ है। गाँव के लोगों को काफ़ी नुकसान हो चुका है। बाढ़ से करीब बीस से पच्चीस लाख लोग प्रभावित हुए हैं। ऐसे में प्रधानमंत्री narendramodi को पहले मध्य प्रदेश के लोगों के लिए राहत राशि देनी थी। करीब पाँच हज़ार करोड़ रुपए की राशि मध्य प्रदेश को दी जानी चाहिए थी। तत्काल सहायता हो जाती तो बाढ़ प्रभावितों को राहत मिलती। राहत राशि के बाद सर्वे होता तो अच्छा रहता। सर्वे कार्य तो चलते रहते हैं, पहले लोगों के लिए सहायता राशि काफ़ी मददगार साबित होती है। तो इस तरह से कमलनाथ सरकार के मंत्री ने narendramodi पर यह आरोप लगाया है। तो साथ ही आगे आपको बताएँ कि गुजरात के लिए पहले दी गई थी सहायता राशि, तो मंत्री गोविंद सिंह ने केंद्र सरकार पर पक्षपात करने का भी आरोप लगाया है। उनका कहना है कि जब गुजरात में बारिश से नुकसान हुआ था, बाढ़ ने तबाही मचाई थी, तब प्रधानमंत्री narendramodi ने गुजरात के लिए पहले राहत राशि दी थी। राहत राशि रिलीज करने के बाद सर्वे कराया था, लेकिन मध्य प्रदेश में सर्वे पहले कराया जा रहा है। सर्वे पूरा होने के बाद राहत राशि दी जाएगी। तो सर्वे के लिए केंद्रीय दल पहुँचा है भोपाल। केंद्र सरकार का दल आज से दो दिन के मध्य प्रदेश के दौरे पर है। केंद्रीय दल मध्य प्रदेश में बाढ़ से हुए नुकसान का आकलन कर रहा है। दो टीमें दो दिनों तक बाढ़ से बने हालातों का जायजा लेगी। आज केंद्रीय दल ने हेलीकॉप्टर से मंदसौर में बाढ़ के हालातों का जायजा लिया। तो केंद्रीय दल की टीम कल रायसेन, राजगढ़, विदिशा, आगर मालवा, उज्जैन में जमीनी हालातों का जायजा लेगी। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के संयुक्त सचिव संदीप पौंड्रिक के नेतृत्व में दल बाढ़ के हालातों का सर्वे किया जा रहा है। बीस सितंबर को भाजपा घेरेगी कांग्रेस को। बाढ़ पीड़ितों और किसानों को भारी बारिश से नुकसान को लेकर भाजपा बीस सितंबर को विधानसभा स्तर पर विरोध प्रदर्शन करने जा रही है। भाजपा का कहना है कि अब तक सरकार ने न तो सर्वे कराया है, न ही बाढ़ पीड़ितों तक मदद पहुंचाई है।
अगली बड़ी खबर की ओर चलते हैं दोस्तों। तो देखिए, आपको बता दें, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कमलनाथ आगामी 23 सितंबर को राज्य को बाढ़ प्रभावित इलाकों का दौरा करेंगे। कमलनाथ प्रदेश के मंदसौर और नीमच जिले के बाढ़ प्रभावित इलाकों में जाएँगे और वहां पीड़ितों के साथ मुलाकात करेंगे। इसके अलावा सीएम जिले के संबंधित अधिकारियों के साथ बैठक भी करेंगे। इस बैठक के दौरान इन दोनों जिलों में बाढ़ की स्थिति की समीक्षा की जाएगी। सीएम के एक दिवसीय दौरे को लेकर तैयारियां शुरू कर दी गई है। तो आपको बता दें कि मध्य प्रदेश के पूर्व सीएम शिवराज सिंह चौहान भी बाढ़ के लिए मंदसौर जिले का दौरा कर चुके हैं। राहत कार्यों की समीक्षा cm kamal nath तेईस सितंबर को मंदसौर और नीमच जिलों में बाढ़ राहत कार्यों की समीक्षा करेंगे। सीएम के आधिकारिक कार्यक्रम के मुताबिक कमलनाथ सुबह ग्यारह बजे ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट पर मंदसौर पहुंचेंगे। यहां पर कुछ देर ठहरने के बाद वे दोपहर बारह बजे नीमच जिले के रामपुर जाएंगे। रामपुरा में दो घंटे तक रहने के बाद सीएम फिर दोपहर दो बजकर पंद्रह मिनट पर मंदसौर जिले के नाहरगढ़ पहुंचेंगे। इस दौरान cm kamal nath बाढ़ प्रभावित इलाकों में पीड़ित परिवारों से मुलाकात करेंगे और बाढ़ से प्रभावित जायजा लेंगे। इसी के सिलसिले में आगे आपको बता दें दोस्तों कि अधिकारियों के साथ बैठक मंदसौर पहुंचने के बाद नाहरगढ़ में cm kamal nath बाढ़ के दौरान किए गए राहत कार्यों को लेकर अधिकारियों के साथ बैठक करेंगे। मुख्यमंत्री का बाढ़ग्रस्त इलाकों में जाकर पीड़ित परिवारों के साथ मिलने का भी कार्यक्रम है। नाहरगढ़ में बैठक के बाद cm kamal nath वहीं से वापस भोपाल लौट जाएंगे। आपको बता दें कि भारी बारिश और बाढ़ की वजह से मध्य प्रदेश के दर्जन भर से ज़्यादा जिलों का जनजीवन बुरी तरीके से प्रभावित हुआ है। प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और भाजपा नेता शिवराज सिंह चौहान ने भी बीते दिनों मंदसौर जिले के बाढ़ग्रस्त इलाकों का दौरा किया था। इस दौरान चौहान ने प्रदेश सरकार से बाढ़ प्रभावित इलाकों में पीड़ित परिवारों को जल्द से जल्द मुआवजा देने की मांग की थी। तो इस, इस तरह से मुख्यमंत्री कमलनाथ तेईस सितंबर को बाढ़ पीड़ित परिवारों से मिलेंगे और जायजा लेंगे। तो आपको बता दें दोस्तों अगली बड़ी खबर, तो ये बड़ी खबर देखिए जानिए दोस्तों, कमलनाथ सरकार की बैठक सम्पन्न हुई जिसमें बड़ा निर्णय लिया गया। तो इसके बारे में आपको बता दें दोस्तों, देखिए भोपाल मेट्रो परियोजना का विस्तार मंडीदीप तक होगा। तो इसके अलावा एयरपोर्ट तथा इंदौर के पीथमपुर औद्योगिक क्षेत्र को भी इसमें जोड़ा जाएगा। Madhya Pradesh metro rail company limited के संचालक मंडल की मंत्रालय में हुई बैठक। मुख्यमंत्री कमलनाथ ने इस संबंध में निर्देश दिए हैं। उन्होंने कहा कि भोपाल और इंदौर मेट्रो प्रोजेक्ट में भोपाल के मंडीदीप और एयरपोर्ट तथा इंदौर के पीथमपुर औद्योगिक क्षेत्र को भी जोड़ा जाए। इस बैठक में लोक निर्माण मंत्री सज्जन सिंह वर्मा और नगरीय विकास एवं आवास मंत्री जयवर्धन सिंह भी उपस्थित थे। तो बैठक में मुख्यमंत्री कमलनाथ ने कहा कि मेट्रो रेल प्रोजेक्ट के लिए निर्धारित समय सीमा को कम करते हुए इसे शीघ्र पूरा करें। उन्होंने इसके लिए निर्माण प्रक्रिया की अवधि का पुनः परीक्षण करने के निर्देश दिए। तो कमलनाथ ने कहा कि निर्माण कार्य साथ साथ हो जिससे यह प्रोजेक्ट जल्दी पूरा हो और इसका लाभ इंदौर तथा भोपाल के लोगों को जल्द मिल सके। मुख्यमंत्री ने कहा कि दिल्ली में मेट्रो परियोजना के अनुभव और अपनाई गई प्रक्रिया का भोपाल इंदौर के प्रोजेक्ट में लाभ लें, वहां अपनाई गई तकनीक का उपयोग करें। इससे हमारे कार्य में गति आएगी और हम उन बाधाओं का समाधान पहले से निकाल सकेंगे जो दिल्ली मेट्रो के निर्माण में काम आई थी।
तो इस तरह से दोस्तों आपके लिए लेकर आए हम तीन बड़ी खबरें और Daily News Alert आपके लिए खबरों का सिलसिला यूं ही जारी रखेगा। तो हमारे साथ बने रहिए और अपना प्यार हमारे साथ बांटते रहिए दोस्तों। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों पूरी खबर देखने के लिए। मिलते हैं अगली बड़ी खबर के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।